पुलिस अब तक इस मामले के मुख्य स्तरगना का पता लगाने की कुशिश कर रही थी लेकिन अब खुद लॉरेंस बिश्णोई गैंग ने बाबा सिद्धिकी को ठीकाने लगाने की जिम्मेदारी ले ली है इसके लिए बाकाइदा एक पोस्ट भी किया गया है जिसे लॉरेंस बिश्णोई गैंग की ओर से किया गया पोस्ट बताया जा रहा है हलाकि इस पोस्ट की सत्यता की जाँच की जा रही है और ये भी पता लगाने की कोशिश की जा रही है कि क्या वाके ये पोस्ट लॉरेंस बिश्णोई गैंग की ओर से ही किया गया है इस पोस्ट को लेकर मुंबई पुलिस ने कहा कि हमने वारिल सोशल मीडिया पोस्ट देखी है जिसकी जाच की जा रही है जो पोस्ट लॉरेंस विश्णोई गैंग की ओर से किया हुआ बताया जा रहा है उसमें सल्मान खान और दाउद उबिराहिम का भी जिक्र किया गया है साथी बाबा सिद्दिकी की शिराफत के पुल बांधने वाले बॉलिवूड एक्टर्स और निताओं की इस बात पर भी आपत्ति जिताई जा रही है कि वे जिस बाबा सिद्दिकी से साहनुभूती जिता रहे हैं वो खुद मकोका एक्ट में रह चुका है सोशल मीडिया पर वाइरल हो रहे है इस पोस्ट में लिखा है जो भी कोई सलमान खान या दाउद गैंकी हेल्प करेगा वो अपना हिसाब किताब लगा कर रखना इस पोस्ट के शिरुवात में लिखा गया है ओम जै श्रीराम जै भारत जीवन का मूल समझता हूँ जिस्म और धन को मैं धूल समझता हूँ किया वही सतकर्म था जो निभाया मित्रता का धर्म था इसके बाद आगे पोस्ट में सलमान खान पर निशाना सात्ते होई लिखा गया है सल्मान खान हम ये जंग चाहते नहीं थे पर तुमने हमारे भाई का नुकसान करवाया आज जो बावा सिद्धिकी के शराफत के पुल बांधे जा रहे हैं ये एक टाइम में दाउद के साथ मको का एक्ट में था इसके मरने का कारण अनुझ धापन और दाउद को बॉलिवोड राजनिती प्रोपर्टी डिलिंग से जोड़ना था गैंग के सदसने आगे लिखा कि हमारी किसी से कोई दुश्मनी नहीं है पर जो भी सलमान खान और दाउद गैंग की हल्प करेगा अपना हिसाब किताब लगा कर रखना हमारे किसी भी भाई को कोई भी मरवाएगा तो हम प्रतिक्रिया जरूर देंगे हमने पहले वार कभी नहीं किया जै श्रीराम जै भारत सलाम शहीदानू अब ये पोस्ट सामने आने के बाद चर्चाएं तेज हो गई है क्योंकि इस घटना के बाद से ही लगातार लॉरेंस बिशनोई गैंग पर शक किया जा रहा था अब इस गैंग के इस गथित पोस्ट ने हलचल तेज कर दी है हलाकि जिस सोशल मीडिया हैंडल से ये पोस्ट किया गया है उसका इस्तेमाल लॉरेंस बिशनोई गैंग ने इस से पहले कभी नहीं किया था आम तोर पर किसी घटना के जिम्दारी लेते समय ये गैंग अनमोल बिशनोई, गोल्डी बराड या गैंग के किसी दूसरे बड़े सदसे के सोशल मीडिया हैंडल का ही इस्तेमाल किया करता था लिहाजा ये भी माना जा रहा है कि लॉरेंस बिशनोई गैंग के नाम पर कोई शरार्ती तत्व जाच को बाधित करने की शरार्त कर रहा है हालकि पुलिस इस मामले की हर एंगल से जाच कर रही है दो हमलावरों को पहले ही गिरफतार किया जा जुका है जबकि एक फरार आरोपी की तलाश में जगा जगा दबिश दी जा रही है इस खबर में फिलहाली तरह है बाकी अपडेट्स के लिए बने रहें नबीटी आउनलाइन के साथ